हेलो आवरिवन, वेलकम बैक तो माई चैनल, तो कैसे हो आप मेरी यूट्यूब फैमिली? ड्रोन, आज के टाइम में हर कोई ड्रोन यूज़ कर रहा है चाहे वो सिनेमेटोग्राफर हो, एक फिल्मेकर हो, कोई यूट्यूबर हो, व्लागर हो, ट्रैवलर हो या फिर कमर्शल एरियल सर्विलेंस के लिए काम हो ड्रोन हर जगा आज कल यूज़ हो रहा है और DJI जैसे कमपनी Arial Technology को हर साल अपग्रेट करती जा रही है इस साल DJI ने ऐसा Amazing Drone लाँच किया है जो अभी तक के बाकि सारे ड्रोन को पीछे छोड़ देगा तो हम आज बात कर रहे है DJI Mavic Air 2S DJI Mavic Air 2S एक छोटा फोल्डिंग ड्रोन है जिसमें 1 इंच का कैमरा सेंसर है और ये कैमरा 5.4K वीडियो क्वालिटी रिकॉर्ड कर सकता है Air 2S का अपग्रेटेड डिजाइन, अबस्टिकल सेंसिंग, वीडियो क्वालिटी और इसका छोटा साइज आज की डेट में इसे सबसे बहतरीन ड्रोन मनाता है अब बात करते है मैविक 2S के फीचर्स की तो मेन काम ड्रोन का क्या रहता है उसके कैमरा क्वालिटी तो इसमें है 20 मेगापिक्सल का कैमरा विद 1 इंच सेंसर और 1 इंच सेंसर बहुत ही हाई क्वालिटी की वीडियो और पोटो आपको देगा 5.4K की इसमें recording capacity है बाकी 4K और 1080 उसके नीचे आता ही है इसकी वीडियो मेमोरी आपको 8-bit की recording प्रोवाइड करता है जिसकी वजासे जब आप प्रोस प्रोसेसिंग में अपनी वीडियो को color grade करोगे तो वो आपको बहुत ही ज़्यादा high amount data provide करेगा जिससे आप बहुत अच्छे color corrections कर सकते हो अपनी वीडियो में एक और जो बहुत ही अच्छी बात है इस drone की इसका weight बहुत light है इसका weight आता है 450 grams जिससे ये micro drones की category में आ चुका है और आप easily से कहीं भी ले जा सकते हो इसके upgraded obstacle sensor में आपको मिलता है environmental sensing इसमें DJI ने दो sensor और बढ़ा दिये हैं जो की drone के front sensor के ठीक उपर दिया गया है max video transition distance है 12 km फैंकर distance है 12 km इसकी range है और height maybe 500 meters होगी अपी भी DJI ने Mavic Air 2S के साथ नया controller भी दिया है remote feature करता है 5.5 1080p display जिसमें आपको काफी असानी से drone fly करते वक्त सारी video footage दिखेगी drone आपको दो variety में मिलेगा जब आप उसे purchase करोगे एक normal pack एक fly more combo and fly more combo में इस बाइड़ीजा है बहुत ही exciting एक चीज दे रहा है जो बहुत जरूरी होती है filmmaking और वीडियोग्राफी में वह है ND filters तो आपको fly more combo kit में मिलेगा extra two batteries एक charging hub, extra propellers एक drone carry bag, car charger और ND filters इस बाइड़ीजा ने बहुत अच्छा किया नॉर्मल ड्रोन आप purchase करते है तो वह आपको पड़ेगा 90,000 रुपीज का और अगर आप fly more combo kit के साथ इसे purchase करते हैं तो वह आपको मिलेगा 120,000 रुपीज का so guys definitely यह मेरा future drone होने वाला है अभी तक मैं Mavic 2 Pro यूज कर रहा था बट जैसे ही यह इंडिया मैंने शुरू होंगे मैं इसे जरूर पर्चेस करूंगा and उसके बाद इसका एक proper review ढालूगा but फिलाल अभी हमें कुछ नहीं पता यह drone इंडिया में आएगा यह नहीं आएगा पर आया तो मैं इसे definitely purchase करने वाला हूँ so guys I hope आपको इस वीडियो से information पता चल गई होगी इस DJI के नई drone के बारे में अगर आप मेंसे बिल्कुल से अपना drone बनाना चाता है या अपने drone को upgrade करके इसे उसकी जगा लाना चाता है तो आपको हो सकता है में भी इससे थोड़ information पता चल गई हो and काफी सारे होंगे जिनने अभी तक नहीं पता था कि DJI ने ने एक और नए drone लांच किया है वो आपको इस वीडियो से पता चल गई है so guys thank you for watching this video अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो please video को like करें and channel पे नहीं हो तो subscribe करो thank you once again goodbye see you soon